देसी मनोरंजन महफिल सज चुकी थी। देश की औद्योगिक राजधानी कानपुर से करीब 70 किलोमीटर बिल्लौर के नया नेवादा गांव में नौटंकी चल रही है।
खुदा जब हुस्न देता है तो नजाकत आ ही जाती है। और
नौटंकी यानी लोक नृत्य और नाटक शैली की वो कला जो स्वांग से मिलती जुलती है। प्रेम और वीर रस पर आधारित नौटंकी में हास्य और व्यंग का पूरा मसाला होता है।
और एक तरफ से आ रहे हैं राम।
नगाड़ों की आवाज सुनकर आसपास के कई गांवों के लोग नया नेवादा पहुंचे हैं।
उठेगी तुम्हारी, उठेगी तुम्हारी नजर धीरे धीरे, मोहब्बत करे ये असर धीरे धीरे।
शौकिया तौर पर नौटंकी से जुड़े रंपत की खुद की जिंदगी भी किसी नौटंकी की कहानी से कम नहीं है। सिंचाई विभाग में सरकारी नौकरी छोड़कर रंपत ने नौटंकी से रिश्ता जोड़ा तो नाराज घर वालों ने नाता तोड़ लिया। हालांकि उन्हें जिंदगी का सबसे हसीन तोहफा भी यहीं मिला। रंपत कहते हैं, कृष्णाबाई की नौटंकी में काम करते हुए रानी बाला से मुलाकात हुई और मंच की सहयोगी को उन्होंने जीवन साथी भी बना लिया। दोनों ने मिलकर अपनी नौटंकी कंपनी खोली और खूब नाम कमाया। लेकिन एक कसक जो इन दोनों के चेहरे पर साफ दिखती है कि नौटंकी में अब वो बात नहीं रही।
जब नौटंकी शुरुआत की तो नाटक ज़्यादा होता था, नौटंकी ज़्यादा होती थी और नृत्य कम होता था। और जब नृत्य होता था तो गायन विद्या से होता था। जो नर्तकी गाना गाती थी वही डांस करती थी घुंघरू बांध के। और आज के टाइम पे नाटक कम होता है और जो नर्तकी है वो गाना गाने वाले नहीं, रिकॉर्ड पे ज़्यादा डांस करती है।
जैसे दही वाली है, सुल्ताना डाकू है, हरिश्चंद्र है, पूरनमल है, सुल्ताना डाकू है, सब खेल होते थे। अब वो होता ही नहीं, खेल शुरू होता पब्लिक उठ के चलने लगती।
रंपत और रानी बाला की नौटंकी का बदला रूप नजर भी आता है। मंच पर डांस कर रही इन लड़कियों को देखने के लिए भीड़ रात भर बैठी रहती है और फिल्मों के मशहूर गानों पर डांस का सिलसिला भी बदस्तूर जारी रहता है।
रंपत बताते हैं, भीड़ को रोके रखने के लिए हर 15 से 20 मिनट में एक फिल्मी गाने पर डांस तो जरूरी हो गया है। खासकर भोजपुरी गाने तो फिल्मों में आइटम नंबर की तरह जरूरी ही हो गए हैं। नौटंकी के गिरते स्तर और बंद होती कंपनियों का जिक्र आते ही अपनी कॉमेडी से सबको लोटपोट कर देने वाले रंपत काफी गंभीर हो जाते हैं। उनका कहना है, अब लोगों को राजा हरिश्चंद्र, डाकू सुल्ताना और लैला मजनू जैसे नाटक नहीं, सिर्फ डांस ही चाहिए। ऐसे में जो सच्चे कलाकार थे उनकी कंपनियां बंद होती जा रही हैं। इस लोक कला को बचाने के लिए सरकार से मदद की आस लगाए रंपत ने खुद को नए रंग में रंगना शुरू कर दिया है। आजकल वो मंच से ज्यादा सीडी में नजर आते हैं। हाल ही में उनकी एक फिल्म भी रिलीज हुई है। बहरहाल पर्दे के पीछे बैठे इन कलाकारों की सबकी अपनी कहानी है, जिसका कथानक मंच के सामने बैठी भीड़ की डिमांड पर लिखा जा रहा है। गांव कनेक्शन के लिए कानपुर के नया नेवादा गांव से कैमरामैन अजय के साथ अरविंद शुक्ला की रिपोर्ट।